हेलो हाय नमस्कार भाई और उन सभी की बहनों, आप सभी का स्वागत है Pokemon Omega Ruby के एक और brand new episode. So guys last time हम लोग यहाँ इस केव के पास आ चुके थे एंड यहाँ से हम थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा स्ट्रगल ही कर रहे थे भाई केव वगैरह में कुछ हमें डेवन पार्ट्स मिले थे वो हम लौटा देते हैं उन प्रोफेसर्स को। सो भाई अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ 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 इस वीडियो का जो नॉर्मल लाइक गेम है टेन लाइक्स का भाई उसको पूरा कर देना। एंड गाइस मैं होप करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगे। क्यों गाइस आज हम हमारी सेकंड gym battle लड़ने का फुल ट्राई करेंगे। मैं कुछ सीन्स कट कर दूंगा जैसे फाइट्स के, ताकि हमारा ये लैग हुआ था, बट कोई बात नहीं। ओके सो गाइस यहाँ पे हम लोग सिटी में आ चुके हैं। Then Mongolia इनको दे देते हैं हम। ओके मंगोलिया तो वो डेवन पार्ट्स लौटा देता हूँ ना मैं। हे क्या तुम मेरे डेवन पार्ट्स ले आए? हाँ तो लाओ मुझे वापस दे दो। अले सो गाइस मैं यहाँ पे प्रोफेसर मंगोलिया को अपने ओ इसने मेरे को ग्रेट बॉल दे दी, ये डेवन पार्ट्स लिए ही नहीं। चलो कोई बात नहीं, ग्रेट बॉल दी, काफ़ी अच्छी बात है। ओके तो यंग आदमी मैं तुम्हें कुछ कहना चाहती हूँ, मेरे साथ साथ आओ। ओके मैं आ गया। ओके ये मेरे को ये भाई साहब इतना बड़ा प्लेस, तो भैया ये तो पूरा सोने का बना है। गाइस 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 ये तो यार लगता तो सोने का नहीं है, बट गाइस इतना अच्छा महल जो है। तो चलो ब्रैंडन भी अभी इसमें जा चुका है। एंड then guys भाई साहब गाइस हम भी एक दिन गाइस स्वॉर्ड एंड शील्ड खेलेंगे। मैं देख रहा हूँ गाइस काफ़ी यूट्यूबर्स अभी खेलना शुरू हो रहे हैं, काफ़ी लोगों ने कंप्लीट भी कर चुके हैं, लेकिन गाइस हम भी एक दिन खेलेंगे जब निंटेंडो स्विच या फिर लैपटॉप ले आएंगे। ओके तो तुम आ चुके हो डेवन कॉरपोरेशंस में, तो चाहो तुम्हें ऊपर जाना है और अपने काम को पूरा करो। भाई ये क्या एग्जिट डोर था ना? हाँ चलो गाइस अब मेरे को पता चल चुका है एग्जिट डोर कौन। अरे ये मंगोलिया वापस आ गई। ओ हमारे प्रेसिडेंट ने तुम्हारे लिए कुछ कहा है कि तुम मेरे साथ आओ। ओके तो मैं इसके पीछे पीछे जा रहा हूँ। चलो चलो देखो कैसे भाग रहे हैं आंटी। ओके आना चाहिए। ओके ये रहे गाइस इनके प्रेसिडेंट। हे मैं हूँ मिस्टर स्टोन डेवन कॉरपोरेशन से। तुम्हारे यहाँ पर आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे स्टाफ्स ने तुम्हारे बारे में बताया कि तुम बहुत ही अच्छे ट्रेनर हो। मैं तुम यहाँ का प्रेसिडेंट हूँ, मैं तुम्हें विश्वास करता हूँ कि तुम्हें यहाँ पे बार बार आने का मौका मिलेगा। लाओ मुझे तुम्हारा अपना डेक्सनेव दिखाओ। ओके मैंने इनको अपना डेक्सनेव दे दिया है। अभी क्या, ओ डेक्सनेव प्लस कर दिया है मेरा। ओके मैंने तुम्हारे पास पोकेमॉन नाव प्लस। ओके जब भी तुम कहीं जा रहे होगे तो ये तुम्हारे आसपास के रीजन्स के बारे में, तुम्हारे दोस्तों के बारे में कभी भी तुम आपस में बातचीत कर सकते हो। चलो देखेंगे इस। ओके लेटर जो कि स्टीवन नाम के बंदे को देना है। ओके मुझे एक लेटर मिला है एंड then भाई स्टीवन नाम के बंदे को ये लेटर पहुंचाना है हमें। चलो ओके ऑफ कोर्स तुम मिस्टर ब्रेनी हो, रूट 104 पे जाओ तो वहाँ पे तुम्हें अपनी आगे की एक यंग आदमी से मिलोगे और वो तुम्हें आगे ले जाएगा। तो भाई जल्दी चलो गाइस, इसने जो जो बताया ना सब फॉलो करते हैं। ये रहा वो दरवाज़ा।
अबे जावे ना, अबे जाएगा कहाँ से? चलो देखिए कहाँ से जा सकता है। ओ ये सीढ़ी थी क्या? हाँ मैंने देखा दीवार में से तो जा ही नहीं सकता ना। ओके सो यहाँ से एग्जिट डोर कहाँ है? प्रोफेसर मंगोलिया कितना ऊपर लेके आ गई थी आप मुझे। ओके सो गाइस यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं ग्राउंड फ्लोर पे। एंड भाई जैसा कि उन्होंने कहा है कि हमें ये डिलीवरी करना है ना, तो चलो डिलीवरी करके आएंगे। तो मैंने थोड़ा सा इसको एक्सप्लोर कर रखा है। ओ मैं मेज मुझे मिल गई है गाइस यहाँ पे। ये फिर से आ चुके हैं हमें परेशान करने के लिए। भाई मैं अब क्या दिक्कत है तुझे? हे आयुष, क्या तुम्हें काफ़ी सारे पोकेमॉन्स को पकड़े? हाँ बिल्कुल। ओके तुम्हें पीटर बुक्स वुड्स में जाना चाहिए और काफ़ी सारी पोकेमॉन्स लेकर जाओ। और मिस्टर ब्रीनी वो भी तुम्हें पीटर बुक वुड्स के बाहर ही मिलेंगे। ओके जो कि रूट 104 पे है, तो तुम्हें वहाँ पर जाना चाहिए और उनसे मिलना चाहिए। वो बहुत ही अच्छे सी सर्फर है। ओके गाइस जहाँ तक मुझे समझ आया ना कि हमें ये डिलीवरी करना है एक सी सर्फर के यहाँ। 104 तो मैं जानता हूँ कहाँ पर है। एंड then भाई उससे पहले गाइस हमें यहाँ पे एक काम करना है, यानी गाइस हमारा पहला टीएम ले लेना है, सॉरी एचएम। हाँ उसका शायद घर वो यहीं कहीं है जो हमें टीएम देता है ना जनरली। किधर होगा? हाँ एक बार नीचे वाले ट्राई करते, पोकेमॉन सेंटर के नीचे वाले पे। ये यार गेम थोड़ा सा लैग हो रहा है। हाँ चलो ओके ओके, हाँ यही घर है I think. चलो गाइस एंड then भाई पोकेमॉन सेंटर भी एक बार हो लेंगे हमारी पोकेमॉन्स की पीपी। एंड गाइस लास्ट टाइम हमने gym battle जीत ली थी भाई साहब, यही है वो बंदा, मेरे को पता है। तो गाइस मैं आपको हर वो अगर आप ये गेम खेले तो भाई हर एक टिप्स दूंगा जो आपको गेम में बेहतर बना सकते। जैसे मैं आपको फालतू घरों में नहीं घुमाऊंगा, सीधा जहाँ जहाँ पर गाइस हम लोग को कुछ अच्छा मिल सकता है। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे हमें एच एम वन मिल चुका है जो कि है कट। और भाई साहब ये बहुत ही मस्त वाला अटैक है। फ्यूरी कटर गाइस जो कि ट्रेको I mean ग्राउलेथ का अटैक है। हाँ चलो गाइस यहाँ से हम जा रहे हैं गाइस। वैसे मैंने स्टार्टर टॉर्चिक मेरे को बहुत अच्छा लगा, कम से कम तो और भी अच्छा है जहाँ तक कि मैंने अभी तक उसके साथ बैटल्स लड़ी हैं। एंड then भाई मैं यहाँ पे जा रहा हूँ पोकेमॉन सेंटर जावे ना, तो ब्रैंडन यहाँ पर पोकेमॉन सेंटर पे जा चुका है। बड़े बड़े शहरों में छोटे मोटे पोकेमॉन सेंटर तो होते ही हैं आयुष, नो टेंशन। चल भाई साहब, और यहाँ पे पीसी भी है क्या? चलो गाइस यहाँ पे welcome to the Pokemon centre. ना चाहे तो सीक्रेट हो, हमारे पोकेमॉन हील करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ओके गुलाबी बाग, हाँ गुलाबी बाल जो ये तेरे देखे मेरे पोकेमॉन्स हील नहीं हुए। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास टैलो आ चुका है। तो भाई स्लोकित को मैं यार इवॉल्व करना चाहता हूँ, कितने पे इवॉल्व होगा भाई पता नहीं। उसका एक सेकंड इवोल्यूशन मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है। हम जानते हैं स्लोकित खुद तो एकदम बकवास पोकेमॉन है, वो बहुत सोता है, लेकिन गाइस मेरे को उसका सेकंड इवोल्यूशन चाहिए। और वो थर्ड तो फिर स्लोकिंग बन ही जाएगा गाइस, काफ़ी अच्छा है इसकी इवोल्यूशन। एंड then भाई अब हम जल्दी जल्दी चलते हैं एंड कुछ ले लेते हैं पोकेमॉन सेंटर से I think.
चलो, अब ये थोड़ा और आगे जाके ही जाता है क्या? तो यहाँ पे गाइस हमें सब कुछ मिलेगा, सब कुछ। दुनिया का ऐसा कोई सामान नहीं जो इस पोकीमार्ट में ना मिलता हो। अरे यार, मैं फिर हमेशा आगे चला जाता हूँ। एंड भाई मतलब अरे यार, मैं फिर से हाँ पिछली बार भी गाइस मैंने इसी से बात की थी। चलो हाँ अब की बार मैं सही जगह आया हूँ। हाँ पोकीमार्ट में आने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया है। तुम्हें क्या चाहिए? कि मैं यहाँ से कुछ ग्रेट बॉल्स लूँगा। ग्रेट बॉल्स एंड कुछ सुपर पोशंस भी। अब यार ये तो बहुत महँगी है, मैं तो दो ही तीन ले लेता हूँ। चलो काफ़ी होंगी तीन। एंड भाई हमें एक इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमोन पकड़ना है गाइस। अगर आपको कहीं पर पता है भाई पीकाचू वगैरह कुछ मिलता है तो। इसके पांच तो मैं लूँगा सुपर पोशंस भाई, मेरे को जिम बैटल्स में बहुत ज़्यादा चाहिए होते हैं गाइस, बहुत ज़्यादा, क्योंकि हमने स्टार्टर ही अभी ऐसा लिया है जिसके शुरुआत के दो तीन जिम तो उसके बिल्कुल डिसएडवांटेज है। पहला था गाइस रॉक, जिसके ऊपर वो वैसे काम नहीं करता, और भाई दूसरा है वाटर। भाई साहब दोनों कम्बस्कन के लिए के खिलाफ गाइस इतने ज़्यादा, और भाई ऊपर से हमारे कोई पोकेमोन भी दूसरे इतने ज़्यादा इवॉल्व या फिर भाई इतने अच्छे स्लोकित अटैक नहीं करता। टेलो के खिलाफ गाइस वाटर टाइप जिम है जो थोड़ा ज़्यादा ही पावरफुल रहेगा। ओके सो चलो गाइस पीटरबर्ग वुड्स में जाना था रूट वन जीरो फोर पे, तो हम आ चुके हैं। एंड then भाई पीटरबर्ग वुड्स देखो, चलो चलो जल्दी चलते हैं। हमें किसी सी सर्फर से मिलना है भाई साहब, कहाँ है वो सी सर्फर? ओके सो यहाँ पे तो चलो पीटर बुक वुड्स है। अभी मेरे को आगे जाने के यार, इसमें मेरे को अभी तक मैप ही आइडेंटिफाई नहीं हुआ है गाइस। हाँ ऐसे तो हो गया, लेकिन मैं रास्ते, अरे ये क्या, किसका मैसेज है ये? साइड स्क्रीन में क्या छेड़छाड़ हो रही है, देखता हूँ कुछ ये मेल जैसा आ चुका है, क्या है ये? Okay bug catcher, okay battle ready है जिम के पास, और इसके पास निनकांडा है, ट्रेनर्स आई है भाई साहब। बिल्कुल गाइस अब मैं इसको वापस से कैंसिल कर देता हूँ। एंड then भाई चलो यहाँ पे गाइस ट्रेनर्स के बारे में भी हमें इंफॉर्मेशन मिल जाती है। अब तो यहाँ पे कोई ट्रेनर है जिसको हमने स्किप किया था, बट अभी मैं छोड़ रहा हूँ उसको। ओके सो चलो गाइस यहाँ पे हम पीटर बुक वुड से एकदम फटाफट जाते हैं। यहाँ पे गाइस हमें एक्सपीरियंस शेयर मिला था, जिससे हमारे पोकेमॉन्स दिखाऊँ मैं आपको कितने ज़्यादा अच्छे से इवॉल्व हो रहे हैं, मुझे भी देखना है थोड़ा। तो गाइस हम यहाँ पे अब आ चुके हैं प्रॉपर वन जीरो फोर पे, और यहाँ पे हमने एक बच्चे को वो भी दिया था ना। चलो एक बार पोकेमॉन दिखाता हूँ गाइस आपको। चलो डेडपूल समरी देखते पहले तो इसकी, एंड then guys Deadpool के पास वैसे अभी तो इतने ज़्यादा टैक्स है नहीं, बट जो भी है। ओके चलो काफ़ी अच्छा है भाई, इसके पास जो अटैक्स है। ओके कम्बस्कन है जो डेक्स नेव के अंदर पाँच पे आता है, यानी पोकेडेक्स के अंदर भाई नंबर फाइव, और भाई बीस यहाँ पे लेवल इलेवन, स्लोकित भी यहाँ पे लेवल इलेवन है। एक कम्बस्कन भाई लेवल एटीन का है जिसको मेरे को सबसे पहले मिला था, और भाई उसी को ही सबसे ज़्यादा ट्रेन किया, भले वो एक्सपीरियंस शेयर के बिना हो या फिर एक्सपीरियंस शेयर के साथ।
gym battle भी मैं उस अपने स्टार्टर के साथ, ओके भाई ये ही I think C surfer का घर एक बार चेक कर लेंगे। ओके then हम कुछ करेंगे आगे। अभी इधर, ओ भाई पीछे पोकेबॉल बाद में ले लेंगे कभी, हम फिर से आएँगे ना गाइस, फ्लाई फ्लू मिलेगा उसके बाद जब चैंपियन बनेंगे इस गेम में। भाई ये गेम बहुत मस्त है यार भाई, मैं भी यही सोचता हूँ कि हमें ये गेम खेलना चाहिए। अभी इसका विंगुल रहा ना, अबे ये तो वही बंदा है जो हमें उस वक्त केव में मिला था। हे मेरे पीकॉक को बचाने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। ओके इस मैंने ही इसके पीकॉक को बचाया था। ए आयुष, तुम पीकॉक की मदद की, तुमने बहुत बहुत अच्छा किया। तुम मेरे साथ कहीं जाना चाहते हो? ओके तुम्हें लेटर दिया है फोर्ड ने मेरे लिए। हेड टू, चलो मैं इसको दे ही देता हूँ। चलो गाइज मैंने इसको दे दिया है। ओ माय डार्लिंग डार्लिंग डार्लिंग, आंखों से आंखें चार करने दो। तो भाई ये लेटर पढ़ रहा है आई थिंक, एंड नाउ ये मेरे को कहीं घुमा कर लेके आएगा। आई थिंक वो सेकंड जिम वाली जगह होगी। ओ भाई साहब, इसी के साथ गाइज हम हमारा थर्ड जिम जीत जाएंगे। ओके ये देखो मेरे को ले जा रहा है भाई साहब गाइस यार। ओके ब्रैंडन अभी आगे बैठा मौज कर रहा है आपके लिए। चलो गाइस यहाँ पे एकदम फास्ट फास्ट जाने दो। विंगुल भी हमारे साथ जा रहा है। वाह भाई विंगुल, इसमें यार थंबनेल कुछ भी होगा इस थर्ड gym battle के साथ में मैं लगाऊंगा ज़रूर, भले मेरे को कहीं पे कट वगैरह करके डालना पड़े, लेकिन ये सीन यार इतना मस्त है। हम यहाँ पर दूसरी जगह पर जा रहे हैं। ओ भाई विंगुला ऊपर फ्लाइट पकड़ रहा है। तो चलो गाइस यहाँ पे अभी हमने सी सर्फर, सी सर्फर हाँ वही इस आदमी का नाम था सी सर्फर, जैसा हमें मैं ने बताया था, और उसने हमें लगता है दूसरी सिटी पहुंचा दिया होगा। मेरे को लगता तो यही है क्योंकि वो मेरे को पता नहीं भाई आगे का रास्ता पूरा वो जो सिटी थी उससे बंद था। ओके बूढ़े अंकल, मैंने तुम्हें यहाँ पर पहुँचा दिया है, तुमने मेरे को उस लेटर डिलीवर को उसमें यहीं का ही पता था। और तुम्हारा यहाँ पे एक और gym battle है जैसा कि इसने मेरे को बता ही दिया भाई। भाई साहब काफ़ी अच्छा है भाई, जल्दी से गाइस अपना सेकंड gym battle जीतेंगे हम। ओके ओके यहाँ पे ये क्या है एक बार पढ़ते हैं, सिटी का नाम देखते हैं ना गाइस, थोड़ा सा याद भी रहेगा। ओके डैफवर टाउन है क्या? Pokemon centre, Pokemon fully healed है गाइस हमारे। एंड then भाई आप क्या कहोगे हमसे, कुछ कहोगे? हे क्या तुम यहाँ पे ट्रेनिंग कर रहे हो, तुम्हारे पोकेमॉन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। ओके तो गाइस चलो यहाँ पे चलते हैं। वैसे गाइस आपको क्या लगता है गाइस वाटर टाइप के खिलाफ कौन सा पोकेमॉन हमारा ज़्यादा ताकतवर है? I think कम्बस्कन के साथ ही जाऊंगा, लेकिन स्क्रैच अटैक के साथ, या फिर पैक, पैक भी चलो चलेगा। एक बार देखें क्या ये वाटर टाइप ही है, एक बार देखते हैं। भाई साहब क्या तुम चैंपियन आने वाले हो? तो फिर तुम्हें commands to fighting Pokemon. Okay जो नॉर्मल टाइप है भाई साहब, कोई ज़्यादा ट्रबल थोड़ी है। ओके फाइटिंग डाउन है और वो नॉर्मल टाइप के हैं। चलो यार you got it, बिल्कुल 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 भाई साहब, अब तू बातें मत कर फालतू। सॉरी सॉरी अंकल, मैं आपकी डिसरिस्पेक्ट कर रहा हूँ, बट मैं फ़िलहाल जल्दी में हूँ। मैं इसकी टैक्स स्पीड थोड़ी सी हाई कर दूँ।
सेटिंग ऑप्शंस में जाता हूँ देन भाई हाँ टेक्स्ट स्पीड एकदम फास्ट है भाई, इससे ज़्यादा नहीं कर सकता तो भाई हम लोग यहाँ तो गाइज़ यहाँ पे अब लोग हम आगे जा रहे हैं वैसे, यहाँ पे हमारी एक और ट्रेनर बैटल होने वाली है। तो चलो, क्या तुमने कभी ब्रश किया था? बिल्कुल तो आप बताओ, क्या हाल? तो चलो गाइज़ ये लड़की है जो हमारे साथ पहली फाइट करने वाली है और इसके पास है एक पोकेमॉन मेडिडेट चलो देखिए, इसको हराते हैं पहले तो। एंड भाई ये नॉर्मल टाइप जिम है, मैं तो इसको वाटर टाइप समझ के बैठा था। बट जो भी अब देखते हैं, ओके, ये आ गया है मेडिटेट जो हवा में ही उड़ेगा। इसका मेडिटेशन ख़त्म, बस ख़त्म, सब ख़त्म। तो यहाँ आ चुका है गाइस हमारा डेडपूल एंड then अब लड़ेंगे गाइस हम इसके पास। वैसे लेवल अप्स में तो काफ़ी गैप है इसका और मेरा, बट जो भी है एक बार एम्बर ट्राई करेंगे मेडिटेट पे ही, क्या ये नॉर्मल टाइप्स के खिलाफ कुछ कर देगा। मैंने देखा तभी मेरे को वाटर टाइप जैसा लगा, लेकिन अब पता चला ये मेडीमेट था। ओ भाई साहब, मेडीमेट पे गाइस कितना ज़्यादा डैमेज दिया और मेडिटेट ने कन्फ्यूज़न अटैक किया है भाई। कन्फ्यूज़न, इससे मेरे को डैमेज पड़ेगा काफ़ी ज़्यादा। मैंने कहा था ना, देखो गाइस पूरे लगभग फोर्टीन का पड़ा है। एंड then चलो अब एक और बार इसको स्क्रैच अटैक से ही ख़त्म कर दूंगा मैं। चलो स्क्रैच अटैक, ओके सो चलो गाइस यहाँ पे स्क्रैच अटैक और बस मेडीमेट ख़त्म। इसी के साथ गाइस हमने यहाँ पे gym battle की हमारी पहली ट्रेनर बैटल हरा दी है और भाई हमें एक्सपीरियंस मिलेगा। और अब जल्दी जल्दी बस स्लोकित है जो गाइस लेवल का अप हो जाए। ओके वैसे हमारा जो डेडपूल है वो भी लेवल नाइनटीन का होने वाला है, कम्बस्कन। ओके चार हज़ार रुपये मिल गए या चार सौ थे, चलो जो भी है देखेंगे, थोड़ा ज़्यादा ही मिले ना तो ही अच्छा है। ओके ओ तो रास्ता कहाँ से मेरे को दिखा भाई साहब, कहाँ है कहाँ है। चलो गाइस यहाँ पे एक और ट्रेनर बैटल है। अब मेरे को थोड़ा थोड़ा ओके मैं शायद सही हूँ कि तुम यहीं पे ही आओगे, बिल्कुल आप एकदम सही है कराटे मास्टर। ओ ब्लैक बेल्ट हेडी की, इसके पास माचॉम्ब है, बिल्कुल इसकी तो वही हालत होगी जो पिछले ट्रेनर की हुई थी। ओके सो यहाँ पे थोड़ा सा लैग हुआ था बट कोई बात नहीं। डेडपूल जाओ। राका गाइस गेम में हमें क्या क्या मिलेगा इस ग्राउडोन, रेक्वाजा, शायद कायोगर तो नहीं मिलेगा हमें। कायोगर तो भाई अल्फा सैफ्रियन में मिलता है। ओके यहाँ पे गाइस माचो में उसके ऊपर मैं एम्बर अटैक किया है ताकि मेरे को थोड़ा सा पता चल जाए। वैसे वो फाइटिंग टाइप है ना, थोड़ा सा कम डैमेज पड़ा, वो लेवल अप भी ज़्यादा है और उसने लो स्लैप किया है मेरे ऊपर, मेरे को थोड़ा सा थप्पड़ मारेगा वो। भाई साहब थप्पड़ थोड़ा मारो या फिर गाइस ज़्यादा, दर्द तो उतना ही होता है। ओके सो यहाँ पे हमारी पहली gym battle के लिए अभी हम लोग जा रहे हैं गाइस, मैं और मेरी कम्बस्कन। यहाँ पे ट्रेनर्स के पास लगभग तेरह लेवल के और I think gym battle में गाइस पंद्रह होंगे ज़्यादा से ज़्यादा लेवल अप।
ओ भाई माचोम का एकदम थोड़ा सा बचा यार। अब ये क्या कम से कम तेरे को थोड़ा और डैमेज मिलेगा। भाई साहब गाइस एक यार अब स्क्रैच अटैक कर देता हूँ, तभी वो ख़त्म हो जाएगा अपने आप ही। ओके यहाँ पे चलो एक बार स्क्रैच करते हैं। स्क्रैच अटैक वैसे काफ़ी ठीक रहेगा इसके ऊपर। यार उसने फिर से लो स्लैप कर दिया और भाई मर गया ना तो फिर दिक्कत हो जाएगी। हाँ कम से कम मैं तो पोशन तो लगा सकूँगा अब तेरे ऊपर। हाय डेडपूल तू सही में मौत का देवता है, मौत का कुआँ कह सकते हैं हम तुझे। ओ भाई साहब बैक फ्लिप के साथ भाई कम से कम गाइस गेम ख़त्म कर दिया है पूरा। और माचाओ में यहाँ पे एकदम टोटली दी एंड एंड भाई अब मेरे को पोशन लगाने चाहिए। ओके यहाँ पे इसी के साथ कम्बस्कन गाइस लेवल 19 का हो चुका है, मतलब जल्दी जल्दी ब्लेजिकन में इवॉल्व हो जाए भाई। ओके चलो एक बाकी एक्सपीरियंस टीम को मिला था लेकिन फिर भी कोई टीम का इवॉल्व नहीं हुआ। तुम्हारे पास ज़्यादा ताकत नहीं थी फिर भी हमने हराया तो सही। हमारे पास भले ही डेढ़ आना ताकत हो लेकिन हार हार तो हार होती है। चलो मैं आप बैग में जाता हूँ, नए बैग पोशंस दे देता हूँ। पोकी बॉल थोड़ी देनी है। कुछ टी एम वी एम है क्या? चलो स्पीड एंड अटैक गिव करता हूँ और वो भी डेडपूल को, क्योंकि डेडपूल का इस काफ़ी अच्छा काम कर रहा है हमारे लिए। देन रिपेल तो चलो मेरे को बैटल में ही यूज़ करेंगे। Potion paralyse heal, okay rock tomb है, रॉक टॉम्ब कोई सीख सकता है तो भाई वो है, या तो फिर डेडपूल सीखे या फिर ओके रॉक टॉम्ब वैसे इसके ऊपर ज़्यादा काम नहीं आएगा। ओके तो एक बार फूल्स वाला देखें, पावर वगैरह काफ़ी अच्छी, चलो ठीक है नहीं करेंगे। ओके बेरीज हैं, एक्सपीरियंस शेयर है, डेवन लेटर है, चलो पोशन ही दे देते हैं, कुछ और तो देंगे नहीं, आई I mean mean, कोई अटैक वगैरह। चल डेडपूल अब आई थिंक तू काफ़ी है। तीन पोशन दे दिए मेरे पास, अभी कुछ लगभग छः बचे होंगे। एंड भाई आप रास्ता देखते ओके यहाँ से जाओ ऊपर से जाओ, ओके समझ आ गया। यहाँ से भाई साहब गाइस बिल्कुल करेक्ट वे। ओके लड़की को हराकर वहाँ से जाना है। ओके गाइस एक बार इस लड़की को हराते हैं और फिर से वापस से देखेंगे। भाई साहब ये तो बड़ा हार्ड है जिम, मतलब रास्ता ढूंढो यार gym battle के लिए। ओके तो ये लड़की फिर से वही आई है और उसके पास फिर से मेडिटाइट है। और भाई लास्ट टाइम हमारा इवॉल्व हो गया था थोड़ा, मतलब लेवल अप हो गया था। अब देखो इसका भी इवॉल्व हुआ होगा वैसे तो।
चल डेडपूल अब तो कमाल दिखा अपना। वैसे मैंने अब तक सिर्फ़ डेडपूल का ही यूज़ किया है बैटल्स में ज़्यादा, बाकी किसी पोकेमोन का यूज़ ही नहीं किया भाई डेडपूल ही अभी सबसे ज़्यादा मेरे को ठीक लग रहा है। भाई बाकी ज़्यादा इतने ज़्यादा लेवल अप नहीं है। वैसे ट्रेनर बैटल के हिसाब से तो काफ़ी ज़्यादा है बट वैसे असल में नहीं है गाइस वो इतने नहीं है, कुछ खास नहीं कर सकते इनके सामने। ओके ओह उसने प्रोटेक्ट कर लिया खुद को। हो फिर से करते हैं गाइस एम्बर एंड एक बार पैक ट्राई करूँगा मैं, अगली बार कोई भी पोकेमोन आएगा ना उस पर एक बार पैक देखेंगे इस पैक। लास्ट टाइम रॉक पे तो काम नहीं किया था, अभी नॉर्मल टाइप जिम है, सो इसके ऊपर क्या पता कर जाए। ओके भाई काफ़ी अच्छा डैमेज दिया। मेडिटेट उसने किया है अपना अटैक मेडिटेट। चलो कोई बात नहीं किया, बस खुद की बॉडी स्ट्रेच की। अरे यार ऐसा फालतू मुँह घंटा उसका अटैक रोज हुआ है और कुछ नहीं हुआ। तो अटैक तो तू ऐसे ही बैठा बैठा बढ़ा लेता। भाई एम्बर अटैक की पीपी खत्म हो जाएगी, बीस है, और फिर मेरे को हील करके ही आना पड़ेगा। अब एम्बर अटैक नहीं करूँगा ज़्यादा बिल्कुल भी, बस ये लास्ट एम्बर था। एंड भाई पैक या फिर स्क्रैच ही करेंगे क्योंकि भाई पीपी का इस पीपी, फिर इसके अंदर की जो आग है इसके अंदर धधकती हुई। अरे बीस ज़्यादा जल्दी लेवल अप हो रहा है, क्या है? उसको तो लगता है एक्सपीरियंस ही नहीं मिल रहा स्लोकित को। क्या वही वो फेंटेड भी नहीं है फिर भी। चलो गाइस यहाँ पे फिर से लेवल इलेवन का माचॉम्प आ चुका है एंड इसके सामने है कम्बस्कन। पैक देखते, pack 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 last time कम काम किया था रॉक टाइम में, तो अब देखो पैक ये लैग हो गया फिर से, कोई बात नहीं। ओ साहब जी काफ़ी अच्छा डैमेज है भाई साहब। कराटे चॉम्प उसने किया है मेरे ऊपर। भाई ये माचॉम्प हमेशा डैमेज देता है, बाकी कोई नहीं देता। कराटे चॉप, चलो ठीक है, एक पोशन लगाने की ज़रूरत पड़ेगी अगर अगली बैटल सीधी जिम से हुई ना, देन भाई एक पोशन, नहीं तो फिर नहीं लगाएँगे। अगर वो ट्रेनर हुई ना तो नहीं लगाऊँगा, फिर बाद में लगाऊँगा सीधा जब gym battle आएगी ना तभी guys. Okay super effective and ये ख़त्म। नॉर्मल टाइप पे गाइस जो पैक अटैक वो काफ़ी ज़्यादा सुपर इफेक्टिव दिखा रहा है। अभी तो दो किए थे, दोनों ही सुपर इफेक्टिव थे। ओके स्लो की गाइस फाइनली अब लेवल ट्वेल्व का हुआ है। भाई साहब बहुत टाइम लेता है, बहुत टाइम। स्लो किट से तो ज़्यादा जल्दी टेलो इवॉल्व होगा, मेरे को लगता तो यही है भाई, टेलो जल्दी स्वेलो बनेगा। ओके स्वेलो से भी आगे उसका कोई इवोल्यूशन है क्या? ओके यहाँ से जाओ, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से एंड देन चलो समझ आ गया। ओके नीचे, ओके ओके एंड नाउ इस तरफ था बिल्कुल गाइस मैं यहाँ पे एकदम सही आ चुका हूँ। ओके ये आई थिंक जिम का रास्ता है सीधा।
वो भाई सामने पुशअप मतलब वो अप डाउन कर रहा है। नॉर्मल हिंदी में कहूँ तो गाइस उठक बैठक मार रहा है वो सामने बंदा। चलो गाइस अब कम्बस्कन एकदम फुल है। एंड नाउ भाई उसके पैक का जादू देखते गाइस ये जिम है नॉर्मल टाइप मेरे को देख के ही समझ जाना चाहिए था। और गाइस यहाँ पे आ चुका है हमारा second gym battle back to back gym battle so यार भाई साहब कितने मस्त मस्त इक्विपमेंट्स पड़े भाई इसके पास जॉगिंग करने के। वह साइकिलिंग के भी हैं वेट लिफ्टिंग के भी हैं। ओके सो यार बंदा भी काफ़ी ज़्यादा कूल है। तो मैं यहाँ ब्रॉनली मैं यहाँ का डैफरॉन टाउन का जिम लीडर तुम यहाँ मेरी के यहाँ पर आए हो मेरे ग्राउंड्स पे मुझे चैलेंज करने के लिए। तो तुम्हारे gym battle के लिए तुम्हारा स्वागत है। ओ भाई साहब, ओह स्टाइल तो देखो यार बंदे का चिंदी चोर है कहीं का। फालतू नाटक करता है। ओ भाई असल में प्रॉब्ली ऐसा दिखता था। चलो कोई बात नहीं। ओके हमारे पास सेकंड जिम आने वाला है गाइस माचोम्प। चलो कोई बात नहीं। देन भाई साहब देखो यार ये क्या करेगा। गाइस अगर एपिसोड्स थोड़े से मैं लेट अपलोड करूँ, मैं रिकॉर्ड डेली कर रहा हूँ बट एडिटिंग में भाई आप लोग ही है तो भाई एडिटिंग करा करो, थोड़ी अच्छी कॉमेडी वगैरह थोड़ी सी स्टार्टिंग में डाला करो। तो भाई मैं वो अभी निकालता हूँ गाइस कुछ सीन्स इसमें से। ओके यहाँ पे आ चुका है हमारा कम्बस्कन। तो भाई चलो गाइस यहाँ ओ भाई मैंने एम्बर कर दिया, चलो कोई बात नहीं, पैक और भी ज़्यादा अच्छा काम कर रहा था वैसे, बट एम्बर भी चलेगा। कम्बस्कन भाई ज़्यादा डैमेज नहीं खाना चाहिए और कुछ भी हो। कम्बस ओ भाई एम्बर सबसे अच्छा है। <laughs> मेरे को तो यार कंफ्यूजन हो रही है मैं कौन सा अटैक करूं। अब देखो यार क्या कम्बस्कन हमें ये बैटल जिता सकता है, क्या अकेला कम्बस्कन कुछ कर सकता है। इसके बाद दो पोकेमोन एंड दूसरा ये पहला तो गया भाई, ये एम्बर अटैक जैसे ही इस पे लगेगा ना ये ख़त्म। ओके देख सकते हो गाइस ये पहला पोकेमोन यहाँ पे हमने इसका ख़त्म कर दिया। अब देखो यार वाटर टाइप से पहले एक अच्छा इलेक्ट्रिक टाइप जिम मिल जाए ना मेरे को, मतलब पोकेमोन बैटल में एक पोकेमोन आए अच्छा सा पिकाचू जैसा, एंड then भाई उसको पकड़ लूँ मैं। उसको पकड़े पिकाचू पकड़ा तो लाइफ झिंगा लाला। उसके अलावा तो गाइस हमें कुछ चाहिए चाहिए ही नहीं। ओके यहाँ पे अब आ चुका है इसका ए मखूटिया मखूटा मखूटिया, ये मेरे को पता है भाई, मेरे को इतना अच्छा नहीं लगता है, लेकिन मैंने इसको बहुत बार देखा है, ये बहुत अच्छी धुलाई करता है। पर यार मैंने लास्ट फायर रेड का रैंडमाइज वर्जन खेला था ना, उसमें ये मेरे पास सामने था, मतलब जो हमारा राइवल होता है ना गाइस उसने लिया था ये पोकेमोन, भाई सब क्या तो डैमेज देता था। ओके अभी तो सैंड अटैक किया है वैसे इसने। कम से कम आंखों से धूल हटा ले क्योंकि अभी तेरा एक भी मूव मिस करने का समय नहीं है। ओके क्योंकि हम लोग बनेंगे चैंपियन होइन रीजन की। तो गाइस होइन रीजन की चैंपियन तो हमें बनना ही है। पैक अटैक चलो मैंने उसके ऊपर फिर से किया है। एंड नाउ देखो ओके तो यहाँ पे गाइस ये हो चुका मखोटिया ख़त्म और भाई सब गाइस हम लोगों ने जीत लिया हमारा दूसरा gym battle और हमें मिल चुके हैं दो बैचेस गाइस लेआउट में वैसे मैं जिम बैचेस डालूँ या फिर नहीं गाइस मैं लेआउट बदलूँगा, इस वीडियो में ही बदल दिया होगा मैंने अभी तक तो वैसे मैं याद नहीं। ओके विंग अटैक सीखा तो I think growl हटा देता हूँ। ग्राउल ऐसे इतना अच्छा नहीं था फोकस एनर्जी भी कुछ खास नहीं था। ओके सो चलो विंग अटैक गाइस एक साथ गाइस आज हमने हमारा दूसरा gym battle जीत लिया है। ओके यहाँ पे ये हमने gym battle और उन्नीस सौ रुपये दिए वैसे इसने हमें जीत के, जीत मुबारक हो आयुष तुम्हें। ओके तुम लोग अब तुम यहाँ से जा सकते हो। ओके मेरे को जिम बैच जो मिल चुका है अभी देखो क्या है जिम बैच दिखने में वैसे कैसा है? मैं तो भूल ही गया वैसे। तो गाइस मैंने कभी लेआउट बनाया था, मैं एकदम नया इसका लेटेस्ट वाला बनाऊंगा। ओके भाई, हमें ये मिल चुका है नॉर्मल टाइप जिम। भाई साहब एक ए वन खूबसूरत गाइस, ए वन खूबसूरत। ओके हमें कनुकल बैच मिल चुका है। ये मेरे को कह रहे तुम अगले जिम के लिए अपने लेवल अप कर लेना चाहिए थर्टी तक। ओके हम इसने एक बल्क का टैप बल्क अप नाम का भी टीएम दे दिया है गाइस, जो इसका भाई बहुत ही अच्छी दिलारी। ओके इससे तुम्हारे डिफेंस वगैरह सब कुछ इंक्रीज होंगे, तुम्हारे पोकेमॉन्स को जाइंट वेव दिखाओ। ओके जाइंट वेव के ओके केव में जाने के लिए इसने कहा है जाइंट केव। ओके ओके यहाँ से मैं सीधा सीधा अभी जा सकता हूँ क्या? हाँ अभी गाइस हम जा सकते हैं क्योंकि अब हमें कोई दिक्कत है ही नहीं। चलो भाई साहब कितने बैटल्स लड़े हमने, पांच बैटल्स। एंड गाइस इसी के साथ आज हमारे एपिसोड ख़त्म करने का टाइमिंग आ चुका है। और भाई नेक्स्ट में हम जाएंगे वो जाइंट के वो बताई थी ना, वहाँ पे जाएंगे। और भाई तब तक के लिए प्लीज़ गाइस वीडियो को करना लाइक। एंड भाई Pokémon X का भाई लाइव तो यार मैं कर नहीं सकता अभी, मेरे पास इतना मतलब फास्ट नेटवर्क स्पीड नहीं है, मेरा ब्रॉडबैंड अभी चल नहीं रहा। एंड भाई जैसे ही वो सही होगा ना भाई लाइव स्ट्रीम में आपके लिए ज़रूर करूँगा। और भाई ओमेगा रूबी को जल्दी से जल्दी ख़त्म करेंगे। एंड भाई वीडियो को प्लीज़ अपना बहुत ज़्यादा गाइस प्यार दिखाना, ताकि गाइस हम ऐसी अमेजिंग वीडियोस लाते रहें गाइस। बहुत अच्छा लगेगा गाइस अगर आप इतने इस वीडियो का लाइक किया टेन लाइक्स, वीडियो को फिफ्टी से ज़्यादा व्यूज़ कंप्लीट करा देना भाई। सेकंड gym battle है तो मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक गाइस देखते रहिए हमारे चैनल एंड लाइक जरूर करना।